हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? आपका स्वागत है Sansthanam by Gaurav sir YouTube channel पर। जैसा कि आपको पता है कि ro aro का पेपर शासन ने कल निरस्त कर दिया, जो कि 11 तारीख में paper leak हुआ था, उसे शासन ने कल कैंसिल कर दिया। स्टूडेंट्स का हित समझते हुए माननीय मुख्यमंत्री जी योगी आदित्यनाथ ने उस एग्जाम को कल कैंसिल कर दिया और पुणे 6 महीने का टाइम दिया। लेकिन साथ ही साथ अब आवाज उठ रही है स्टूडेंट्स की कि सर जो पीसीएस प्री का पेपर है जो 17 मार्च का, क्या ये पोस्टपोन होगा? इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा ये पोस्टपोन होगा या नहीं। साथ ही साथ मैं बताऊंगा जो UPSC के फॉर्म भरे जा रहे हैं, सिर्फ 2 या 3 दिन बचे आपके पास, और ज्यादा से ज्यादा इस बार क्या हो रहा है कि एप्लीकेशन फॉर्म कैंसिल हो जाएंगे जब वे एप्लीकेशन जांच पे जाएगी। 6 से 12 तारीख आपके पास एरर करेक्शन की डेट मिलेगी, 6 से 12 तारीख। लेकिन इस बार गलती कहां हो रही है? ओटीआर में फोटो और सिग्नेचर अपलोडिंग में बहुत सारे स्टूडेंट गलती कर रहे हैं, क्योंकि मेरे पास मैसेज आ रहे हैं, बहुत सारे स्टूडेंट गलती कर रहे हैं। मैं आपको ये भी बताऊंगा क्या करना है। साथ ही साथ कुछ स्टूडेंट कह रहे हैं सर बिगिनर्स को कहां से स्टार्ट करनी चाहिए, क्या स्ट्रेटजी फॉलो करनी चाहिए। देखिए, बिगिनर्स को सबसे पहले एक ही ब्रह्मास्त्र है बिगिनर्स का, PYQ previous year question papers, ये उसका ब्रह्मास्त्र है। लेकिन वे किस तरीके से पढ़ने हैं वो स्ट्रेटजी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। देखिए जनरली क्या होता है कि जो बुक्स होती है उनमें 2000 जैसे 23 का पेपर दे दिया प्रीलिम्स का, 22 का दे दिया, 21 का, 20 का, इस तरह क्वेश्चन पेपर दे देंगे, फिर उनकी आंसर की, फिर उनका सॉल्यूशन, ये होता है जनरल ट्रेडिशन, यही है। लेकिन नहीं, मैं आपको एक बुक बताऊंगा, बहुत ही अच्छी बुक है जिसने ये ट्रेडिशन फॉलो नहीं किया। जनरली मेरा मानना है कि स्टूडेंट को कंसेप्ट सब्जेक्ट वाइज याद होने चाहिए, क्योंकि हमें पता है कि सिलेबस क्या है। सिलेबस में जनरली प्रीलिम्स में क्या होता है, economy, polity, history, geography, environment, agriculture, science tech, तो ये सभी सब्जेक्ट्स है, और भी है बहुत सारे, इंटरनेशनल रिलेशंस है, बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं, करंट अफेयर्स है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि वे जितने भी टॉपिक है वे सभी सब्जेक्ट वाइज PYQ के रूप में हो। जैसे इकोनॉमिक्स के PYQ हर साल के, इससे पहले वो बुक इकोनॉमिक्स के जो क्रक्स, जो मेन कंसेप्ट्स हैं उनको क्लियर करेगी, फिर क्वेश्चंस होंगे, फिर इकोनॉमिक्स का, ऐसे ही पॉलिटी का हो गया, ऐसे हिस्ट्री का, ज्योग्राफी का, एनवायरनमेंट का, ये बेस्ट एक्सप्लेनेशन है। इसलिए मैं आपको एक बुक बताता हूं, इसमें ये ओसवाल बुक है, देख लीजिए ओसवाल बुक, ये ओसवाल बुक है, ये आपको कहीं भी मार्केट में मिल जाएगी, देख लीजिए ओसवाल बुक, ये बहुत अच्छी बुक है। इसमें 29 इयर्स के PYQ दिए, इसमें 2023 का क्वेश्चन पेपर सॉल्यूशन के साथ दिया है। साथ में सभी जो टॉपिक है, जितने भी टॉपिक है, उन सबको क्लासिफाई करके, जैसे हिस्ट्री का हो गया, साइंस टेक हो गया, ज्योग्राफी, एनवायरनमेंट, इकोलॉजी, इन सभी के PYQ subject के साथ दिए हैं। ये अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो ये आपको मुखर्जी नगर या राजेंद्र नगर में कहीं भी आपको ईजिली अवेलेबल है। नहीं तो मैं इस बुक का परचेज लिंक अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, अमेजोन से आप उसे परचेज कर सकते हैं ईजिली। साथ ही साथ एक और बताऊंगा मैं, ये पावर बैंक ओसवाल के क्वेश्चन पावर बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें 1000 से ज़्यादा क्वेश्चन है। ये हर सब्जेक्ट का है, जैसे मॉडर्न हिस्ट्री का है, इसी तरह सभी सब्जेक्ट का। बिगिनर्स के लिए ये चीज़ें ब्रह्मास्त्र है, समझ लीजिए आप। आपका अपना ज्ञान साथ में ये आप प्रीलिम्स फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर करेंगे, फर्स्ट अटेम्प्ट में, ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है। अब बात करते हैं OTR की। OTR में चल क्या रहा है, देखिए OTR में स्टूडेंट्स क्या है कि गलत भर रहे हैं। देखिए जो फोटो साइज दिया है उन्होंने दिया है ये 1:1 में, 1:1 में फोटो इमेज होनी चाहिए, जिसमें 2/3 में आपका फेस होना चाहिए विद शोल्डर, ये ठीक है ना, यहां तक का आपका फेस होना चाहिए, ठीक है ना, यहां तक का आपका फेस होना चाहिए 2/3 में। और साथ में 20 KB से 300 KB के बीच फोटो होना चाहिए, ये तो आप सभी को पता है। और 350 इंटू 350 से लेकर 1000 इंटू 1000, ये पिक्सल्स है, याद रखना, इतने पिक्सल्स में। ये क्या है, विड्थ एंड हाइट, ये हाइट है और ये विड्थ है, ये होना चाहिए। अब जनरली स्टूडेंट क्या करते हैं कि उस पे नाम भी लिखा होना चाहिए। जनरली क्या करते हैं, यहां पे नाम लिख देते हैं। देखिए ये आपने फोटो लिया और फोटो, ये पूरा फोटो हो गया आपका, सपोज ये पूरा, तो यहां पे आपने नाम लिख दिया, जो कि आयोग ने ये कहा है, UPSC कमीशन ने ये कहा है कि वो नाम और जिस दिन फोटो, 10 दिन पहले का फोटो होना चाहिए, वो क्लियरली दिखाई देना चाहिए, क्लियरली दिखाई देना चाहिए वो।
इसके लिए जो बहुत सारी ऐप्स है उनमें क्या है कि यहाँ पे नाम XYZ कर दिया और डेट हो गई 1/01/2024, ये कर सकते हैं। अब स्टूडेंट कंफ्यूज है कि सर ये तो 1:1 से अधिक हो रहा है, ये तो 1:1 से अधिक हो जाता है। हाँ, 1:1 से अधिक हो जाता है, लेकिन आयोग ने साफ साफ कहा है कि इमेज इतने में होनी चाहिए, इसलिए इसमें कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, ये एक्स्ट्रा में। लेकिन आपकी जो इमेज है वो 1:1 में होनी चाहिए। इसी तरह सिग्नेचर, ये भी आपका 1:1 में होना चाहिए, सिग्नेचर भी। इस बात का आप लोग विशेष ध्यान रखें, विशेष ध्यान रखिए, ठीक है। फिर मैं कहूंगा आपको कि ये तो आपको करना ही है, और साथ ही साथ इमेज जेपीजी में होनी चाहिए, जेपीजी में, नहीं तो बहुत ज्यादा एरर दिखा रहा है, बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा एरर दिखा रहा है। इसलिए कभी कैंसिल हो जाए फिर आप बोलोगे हमारा तो पेपर कैंसिल हो गया, हमारा पहला अटेम्प्ट बेकार गया। इसलिए बहुत सावधानी के साथ, और जैसे 5 मार्च के बाद एक बार अपना एप्लीकेशन स्टेटस जरूर देख लेना, क्योंकि वो डालेगा जिन जिन में कमीशन डालेगा बाद में, जिन जिन के एप्लीकेशन फॉर्म रिजेक्ट किए गए हैं और उन्हें टाइम देगा। आपको फिर एक एप्लीकेशन डालनी है इस बार, आप मॉडिफाई नहीं कर सकते, आप एक बार कर चुके हैं, फिर आपको सीधा आयोग को एक मेल करना होगा, उसके बाद ही आप उसमें कुछ करेक्शन कर सकते हैं। ये इस बार पिछली बार वाले से इस बार थोड़ा टफ किया है एप्लीकेशन में, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। मैं फिर से कहूंगा कि आपको ये वाली बुक्स ले लीजिए, ये वाली बुक्स ले लीजिए आप, ये बहुत अच्छी बुक है ओसवाल बुक्स, PYQ के हिसाब से, और ये हर टॉपिक के हिसाब से इसका पावर बैंक है। खास बात है पावर बैंक है हर सब्जेक्ट का, ये बहुत अच्छा है। इसका लिंक मैं अमेज़न पे डाल दूंगा, नहीं तो आप किसी शॉप से ले लेना, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अब बात करते हैं पीसीएस की। पीसीएस की क्या चल रही है, देखिए अभी सैटरडे में ro aro paper cancel हो गया। अब मांग उठ रही है कि पीसीएस कैंसिल होगा या नहीं। देखिए जहां तक मुझे सूचना प्राप्त हो रही है, पीसीएस के कैंसिल होने के, कैंसिल नहीं सॉरी पोस्टपोन होने के 50-50 चांसेस है। क्यों है? क्योंकि गवर्नमेंट चुनाव आ रहे हैं और गवर्नमेंट रिस्क नहीं लेना चाहती। रिस्क किस प्रकार का नहीं लेना चाहती कि पार्लियामेंट्री इलेक्शन है, कहीं पेपर फिर से लीक ना हो जाए, और वो सबसे लास्ट का एग्जाम है पार्लियामेंट्री इलेक्शन, आचार संहिता के लगने से सबसे लास्ट का एग्जाम है वो, कहीं पेपर लीक ना हो जाए, इस डर से पीसीएस 2024 के 50-50 चांसेस है, 50-50 चांसेस है कि पेपर पोस्टपोन हो सकता है या नहीं भी, ठीक है। लेकिन आप लोग अपनी तैयारी करते रहे, उसमें ढिलाई ना बरते, बिल्कुल भी ढिलाई ना बरते। आप लोगों को इस चीज का विशेष ध्यान रखना है कि आप लोगों को बिल्कुल भी ढिलाई नहीं बरतनी है, अपनी तैयारी करते रहना है। जो भी होगा डिसीजन वो पता चल जाएगा, मैं आपको टाइम टाइम पर सूचना देता रहूंगा, ठीक है। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। धन्यवाद।